Friends, आज की वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं फिजिक्स का एक बहुत ही interesting and important topic, that is electricity. तो आज हम करेंगे फ्रेंड्स ELECTRICITY होती क्या है और उससे रिलेटेड हमारी बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म्स, जैसे कि CHARGE क्या होता है, इंसुलेटर्स, कंडक्टर्स क्या होते हैं। Then उसके बाद हम पढ़ेंगे potential difference, resistance and resistivity. तो इस वाली वीडियो में हम आपके लिए ये वाले टॉपिक्स लेके आएंगे। तो आज हम करने वाले हैं हमारा फिजिक्स का बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, that is ELECTRICITY. तो फ्रेंड्स, ELECTRICITY क्या होता है? Electricity, it is the flow of charge on any conductor. तो इससे हम क्या समझते हैं कि कोई CONDUCTOR है, CONDUCTOR क्या होते हैं, जैसे मेरी मेटल्स हैं जो वायर्स यूज हो रही हैं, तो उनमें क्या फ्लो करता है, CHARGE. उनके अंदर कुछ फ्लो करता है तभी आपके घरों तक ELECTRICITY पहुंचती है। तो वो जो फ्लो करता है वो होता है CHARGE. अब अंदर हमारे उसके होते हैं इलेक्ट्रॉन्स, जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो फ्लो करते हैं, तो जिससे ELECTRICITY जो है हमारे घरों तक पहुंचती है। तो चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड में, जिसमें हम समझेंगे कि हमारा ये CHARGE क्या होता है। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। अब हम पढ़ते हैं कि CHARGE क्या होता है। तो सबसे पहले तो इस चैप्टर में आपके लिए इम्पॉर्टेंट है हमारे ये आइडेंटिटीज, उस, इसमें बेस्ड हमारे होंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट NUMERICALS। तो CHARGE को हम हमेशा ही डिनोट करते हैं कैपिटल क्यू से। CHARGE को हम डिनोट करते हैं कैपिटल क्यू से। तो अब ये क्या होता है? It is the property of atom. Now what is atom? हर एक मेटल में या कह लीजिए कोई भी चीज़ होती है वो एक एटम से बनी होती है। Atom is the smallest part. तो उस एटम के अंदर क्या होते हैं हमारे पास? इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं, प्रोटॉन्स होते हैं और न्यूट्रॉन्स होते हैं। न्यूट्रॉन पे कोई भी CHARGE नहीं होता, ये न्यूट्रल होते हैं। इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिवली चार्ज होते हैं, प्रोटॉन्स पॉजिटिवली चार्ज होते हैं। सो, ये प्रॉपर्टी होती है एटम की। तो CHARGE, it is the property of atom. So next है इट कैन बी पॉजिटिव और नेगेटिव। अब जो CHARGE है हमारा वो क्या हो सकता है, या तो पॉजिटिव हो सकता है या फिर नेगेटिवली हो सकता है। तो जैसे हमने पुरानी क्लासेस में पढ़ा है that like charges repel each other and unlike charges attract each other. Now दो अगर पॉजिटिवली चार्ज्ड एटम्स है मेरे पास तो वो क्या करेंगे, वो करेंगे रिपेल। बट अगर मेरे पास एक नेगेटिवली चार्ज्ड है और एक पॉजिटिवली चार्ज्ड है तो ये क्या करेंगे, आपस में अट्रैक्ट। तो जैसे कि हमने स्टडी करा है दैट अगर मैं पूछ, अगर हम सिंपल वे में भी बोलें कि एक गर्ल और बॉय है तो ऑपोजिट सेक्स ऑलवेज अट्रैक्ट।
Okay, but the same sex अगर एक गर्ल और गर्ल होंगी that will repel. So इसमें भी वही कंसेप्ट लगता है that like charges repel each other. Like means when the same charges are present, like plus plus और minus minus. Now next we have that SI unit of charge is coulomb. So friends, charge की जो SI unit होती है वो होती है कूलम, जिसको हम कैपिटल C से डिनोट करते हैं। फर्दर हम इस पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस करेंगे तो आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। Now charge on one electron, एक इलेक्ट्रॉन पे कितना CHARGE होता है? That is minus one point six into ten raise to power minus nineteen coulomb. C क्या है यहाँ पे? CHARGE की एसआई यूनिट है। तो एक इलेक्ट्रॉन पे इतना CHARGE होता है और एक प्रोटॉन पे 1.6 point six into ten raise to power minus nineteen. So दोनों पे सेम वैल्यूज है, फर्क बस इतना है कि इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिवली चार्ज होता है और प्रोटॉन पॉजिटिवली चार्ज होता है। चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। अब हम करते हैं कि कंडक्टर्स क्या होते हैं और इंसुलेटर्स। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं एग्जाम्पल में दैट कंडक्टर्स हमारे सभी कौन से होते हैं, मेटल्स में आपके सारे कंडक्टर्स आ जाते हैं, जैसे एल्यूमिनियम है, स्टील है, गोल्ड है, या कह लीजिए आयरन भी इसी कैटेगरी में आता है आपकी कंडक्टर्स वाली कैटेगरी में। अब कंडक्टर्स को हम क्यों कहते हैं कि इनमें जो है करंट जो है इजीली फ्लो होता है, बिकॉज इनमें क्या होता है that electrons are free to move. देख सकते हैं आप, इनमें क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं फ्रीली मूव करते हैं। कोई एक CONDUCTOR ले लीजिए किसी भी तरह का, तो उसमें जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो फ्रीली मूव कर रहे होंगे, ठीक है। बट इंसुलेटर्स में उसका ऑपोजिट होता है, electrons are not free to move. तो इंसुलेटर्स में हमारे इलेक्ट्रॉन्स नहीं मूव करते हैं, बट कंडक्टर्स में ये एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव करते होते हैं, जिसकी वजह से ELECTRICITY या CURRENT जनरेट होता है। अब इंसुलेटर्स के एग्जाम्पल्स हैं हमारे पास वुड, प्लास्टिक, ये देखिए वुड, प्लास्टिक एंड रबड़। तो इनको हम इस कैटेगरी में क्यों लेते हैं? बिकॉज इनमें इलेक्ट्रॉन्स मूव नहीं करते हैं, दे आर फिक्स्ड। इसमें हम एक और बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल ले सकते हैं, छोटा सा एक्सपेरिमेंट आप कर सकते हैं। आप क्या कर सकते हैं, एक कॉम ले सकते हैं और उसको रब करिए अपने बालों के साथ। तो जब आप उसको अपने हेयर पे रब करेंगे और छोटे-छोटे कागज़ के टुकड़े ले लीजिए, आप उसके नज़दीक ले जाइए, तो वो कागज़ के टुकड़ों को अट्रैक्ट करेगी अपनी तरफ। लेकिन अब वो अट्रैक्ट उसी पार्ट पे करेगी जहाँ पे वो CHARGE होगा प्रेजेंट, बाकी की जगह पे वो नहीं अट्रैक्ट करेगा। तो जो ये CHARGE है ये सिर्फ इसी प्लेस पे है, ये मूव नहीं करेगा। तो इस एक्सपेरिमेंट को आप घर पे खुद ट्राई करके देखिएगा। तो चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ।
अब हम कर लेते हैं एक छोटा सा न्यूमेरिकल। इसमें है that what is the number of electrons in one coulomb of charge. कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं वन कूलम ऑफ चार्ज में। सो, इसमें हमारा फॉर्मूला होता है friends, Q is equal to N into E. Now Q क्या है यहाँ पे? Q है हमारा चार्ज। सो टोटल चार्ज अगर हम निकालेंगे तो कितना निकलेगा? N is the number of electrons multiply by E होता है हमारा उस एक इलेक्ट्रॉन पे charge, charge on that electron. So जब आप इस फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे तो हमने निकालना है वन कूलम। क्यू की वैल्यू दे रखी है वन कूलम, ऊपर पूछा है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फाइंड करने हैं, ये एन फाइंड करना है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, तो एन हमने फाइंड करना है और ई उधर लेके जाएंगे तो ई की वैल्यू अभी हमने स्टडी करी है पीछे, ई की वैल्यू होती है 1.6 into ten raise to power minus nineteen coulomb. So friends जब आप इसे सॉल्व करेंगे, अब देखिए एक इलेक्ट्रॉन पे तो negatively charge, friends negative sign just ये बताता है कि वो इलेक्ट्रॉन पे चार्ज है या प्रोटॉन पे, तो वो यहाँ पे हम साथ में नहीं लेते हैं, ठीक है। तो चलिए अब n की वैल्यू जब आप यहाँ से कैलकुलेट करेंगे तो वो आएगी आपकी 6.25 into ten raise to power eighteen. So these are the number of electrons which are present in one coulomb of charge. Okay friends, तो चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। चलिए अब हमने पढ़ना है इलेक्ट्रिसिटी। तो इलेक्ट्रिसिटी दो तरह की होती है, एक होती है हमारी स्टैटिक और एक होती है हमारी current electricity. तो इस चैप्टर में मेनली हम स्टडी करेंगे current electricity को डिटेल में। स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी हमारा इसमें नहीं है, बट हम इसको यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं कि हमारी स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी क्या होती है। स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी यही होती है फ्रेंड्स कि जैसे मैंने अभी पीछे आपको एक एग्जाम्पल दिया है कॉम का, कि अगर आप किसी कॉम को रब करते हैं अपने बालों पे और एक छोटे-छोटे कागज़ के पार्टिकल्स के नज़दीक लेके आते हैं, तो जिस पोर्शन पे वो चार्ज प्रेजेंट होगा, जहाँ से आपने रब किया होगा, उतने पोर्शन पे ही ये अट्रैक्ट करेगा कागज़ के टुकड़ों को, बाकी के पार्ट पे नहीं करेगा, क्योंकि वो चार्ज सिर्फ यहीं प्रेजेंट है। इलेक्ट्रॉन्स या प्रोटॉन जो भी प्रेजेंट होंगे, नेगेटिवली या पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगी हमारी कॉम, तो वो मूव नहीं करेंगे, वो फिक्स्ड होंगे इस जगह पे। तो स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी में यही होता है that electrons and protons do not move, जो चार्ज होता है वो मूव नहीं करता है। ऐसे ही आप ये एग्जाम यहाँ पे फोटो देख रहे होंगे, इमेज लगाई है मैंने, तो यहाँ पे कई बार हमारे बालों में भी चार्ज आ जाता है। अगर आप कॉम को नज़दीक लेके जाएं तो हमारे जो बाल हैं वो कॉम की तरफ अट्रैक्ट होते हैं।
तो आपको ज़्यादा क्लियर हो गया होगा। तो स्टैटिक ELECTRICITY ये होती है। नाउ अब हमने current electricity को डिटेल में स्टडी करना है, तो चलिए current electricity को अब हम डिटेल में स्टडी करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। सो, अब हम करते हैं कि current क्या होता है। सभी को पता है हमारे घरों तक current पहुंच रहा है किसके थ्रू? वायर्स के थ्रू। तो कैसे पहुंच रहा है, उन वायर्स में क्या फ्लो करता है? अभी हमने पढ़ा था कि CHARGE फ्लो करता है उसमें, ठीक है। तो current is, it is the flow of charge per unit time. इसका क्या मतलब है, मान लेते हैं यहाँ पे मैंने एक वायर बना दिया आपके लिए और इसमें हमने CHARGE रख लिया अपना, ये इलेक्ट्रॉन्स रख लिए। तो मैं मान लेती हूँ यहाँ पे एक मैंने लाइन खींची है कि यहाँ से इस लाइन के इस तरफ मान लेते हैं कि एक सेकंड में कितने इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हुए या कितना CHARGE फ्लो हुआ एक सेकंड में, तो उसे हम कहते हैं current. तो तभी हमने लिखा है that it is the flow of charge per unit time, कि एक सेकंड में यहाँ से कितने हमारा CHARGE फ्लो हुआ है, उसे हम कहते हैं current. और current को हम डिनोट करते हैं फ्रेंड्स कैपिटल I से, और इसकी एसआई यूनिट होती है एम्पियर, जिसको हम कैपिटल ए से डिनोट करते हैं। Current is equal to charge upon time, ये है आपकी mathematical notation. I is equal to Q upon T. I denotes the current, Q denotes the charge जो हम अभी हमने पीछे पढ़ा था, और T होता है टाइम। तो Q हमारा जो कूलम, इसकी एसआई यूनिट होती है CHARGE की कूलम, और टाइम होना चाहिए सेकेंड्स में। तो अगर ये टाइम हमें मिनट्स में दिया हो तो आप इसे सेकेंड्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, और CHARGE हमेशा ही कूलम्स में दिया होता है। तो जो current है, अब इसको मेजर करने के लिए एक डिवाइस यूज होता है फ्रेंड्स, जो हमारे सर्किट डायग्राम में हम लगा सकते हैं, तो उसे कहते हैं हम ammeter. Current is measured by ammeter. And बहुत इंपॉर्टेंट है, कुछ क्वेश्चंस में आपको क्या दिया होगा कि एसआई यूनिट ऑफ current तो होता है एम्पियर, बट कई जगहों पे आपको दिया होगा 2 मिली एम्पियर या 2 माइक्रो एम्पियर, तो उसको आपको कन्वर्ट करने के लिए क्या करना है, अगर मिली एम्पियर दिया होगा तो 1 milli ampere is equal to ten raise to power minus three ampere, and अगर माइक्रो एम्पियर दिया होगा तो ten raise to power minus six से आप उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए तो वो एम्पियर में कन्वर्ट हो जाएगा। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं मिली एम्पियर को ऐसे लिखा होता है ये small M and capital A, तो इसको बोलेंगे मिली एम्पियर। और ये जो माइक्रो एम्पियर है इसमें ये वाला साइन यूज होता है, ये म्यू का साइन होता है फ्रेंड्स, किसका, म्यू, एम ई यू, और इसके साथ एक कैपिटल ए एम्पियर। तो ये होता है माइक्रो एम्पियर, ये होता है मिली एम्पियर। तो इसको कन्वर्जन के लिए यहाँ पे ten raise to power minus three milli ampere के केस में, और micro ampere is equal to ten raise to power minus six ampere. So अब हमने यहाँ पे एक नई टर्म स्टडी करी है एम मीटर। तो अब हम इसके बारे में भी स्टडी करेंगे दैट current को जो मेजर करता है डिवाइस वो होता है एम मीटर। तो देखते हैं ये कैसा डिवाइस होता है। सो एम मीटर क्या होता है फ्रेंड्स? एम मीटर एक डिवाइस होता है जो किसको मेजर करता है, current को मेजर करता है। और इसका जो सिंबल होता है वो होता है इस तरीके से। ये जो सिंबल मैंने यहाँ बनाया है, एक सर्कल के अंदर आप ए लिखेंगे और एक तरफ उसकी पॉजिटिव टर्मिनल और दूसरी तरफ नेगेटिव। तो चलिए ये होता है सिंबल। अब नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास दैट जो AMMETER होता है उसका इट हैज़ लो resistance, उसकी जो resistance होती है वो लो होती है। तो resistance लो होने के कारण क्या होता है कि current इजीली फ्लो होता है। ओके, तो यहाँ पे जो resistance वर्ड आया है ये हम फर्दर पढ़ेंगे आगे अपनी स्लाइड्स में कि resistance होता क्या है। फिलहाल आप इतना समझ लीजिए कि resistance एक वायर की या CONDUCTOR की प्रॉपर्टी होती है जो क्या करती है, आपके CHARGE को, CHARGE के फ्लो को रोकती है। सो, चलिए आगे हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे, फिलहाल आप इतना समझ लीजिए it has low resistance, AMMETER का जो resistance होता है लो होता है। नेक्स्ट पॉइंट है it is always connected in series in a circuit. तो ये जो मैंने यहाँ सर्किट डायग्राम बनाया है, ये देखिए, ये होती है मेरी बैटरी। बैटरी में क्या है, तीन सेल्स लगे हैं। ये देखिए एक सेल, ये दूसरा सेल, ये तीसरा सेल। तो तीन सेल का कॉम्बिनेशन है यहाँ पर, तो ये बैटरी बन, बैटरी बोलते हैं इसे। जब कॉम्बिनेशन ऑफ सेल्स होते हैं तो उसे हम बैटरी बोलते हैं। तो एक तरफ उसकी पॉजिटिव साइड है और एक तरफ नेगेटिव। तो जो current होता है वो हमेशा ही हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ फ्लो करता है। तो यहाँ से इस तरफ से हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ, और ये है मेरा स्विच। तो जब मेरा स्विच ऑन होगा तो current फ्लो होगा। तो current को मेजर करने के लिए जो हमने यहाँ पे डिवाइस लगाया है वो होता है AMMETER। तो इसको हमने इस तरीके से लगाना है और ये सीरीज में लगता है। ये जो जैसे बल्ब है यहाँ पर, ये ग्लो होएगा तो बल्ब के साथ इसको हमने सीरीज में लगाया, एक लाइन में लगाया है, तो इसको बोलते हैं सीरीज में। तो यहाँ से current फ्लो होगा और जो AMMETER की पॉजिटिव और नेगेटिव साइड होती है वो हमेशा ही बैटरी से चेक कर सकते हैं कि जिस तरफ बैटरी की पॉजिटिव साइड होगी उसी तरफ AMMETER की भी पॉजिटिव साइड होगी, और नेगेटिव साइड होगी जिस तरफ बैटरी की उस तरफ इसकी AMMETER की नेगेटिव साइड। तो इस तरह से इसका सर्किट डायग्राम हम बना सकते हैं।
तो यहाँ पे एक देख भी सकते हैं आप, ऐसा एक डिवाइस, ये डिवाइस होता है जो मेजर करता है current को। इसके ऊपर ये जो ए लिखा है इट मीन्स ये क्या है, एक AMMETER, जो डिवाइस क्या करता है, मेजर करता है current को। तो चलिए चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ, जिसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, कई बार क्वेश्चन आ जाता है दैट डिफाइन वन एम्पियर। अब हमें पता है एम्पियर तो एसआई यूनिट है किसकी, current की। अभी हम, अभी हमने पढ़ा current की एसआई यूनिट होती है। तो अगर वन एम्पियर को डिफाइन करना है तो मुझे पता है that current is equal to I is equal to, अभी हमने पढ़ा क्यू अपॉन टी, मतलब कि कितना CHARGE फ्लो हो रहा है कितने टाइम में, सो पर यूनिट टाइम। तो वैसे ही हम इसको लिख सकते हैं that one ampere is defined as the amount of current drawn when one coulomb of charge flows in one second. तो यहाँ पे एक वायर में जब कुछ इलेक्ट्रॉन्स हमारे फ्लो करते हैं ऐसे, तो मान लेते हैं यहाँ से ये इधर को फ्लो करेंगे, इस तरफ पास हो रहे हैं, तो यहाँ से यहाँ फ्लो होने में मान लेते हैं वन सेकेंड मैंने टाइम ले लिया और बोला एक सेकेंड में यहाँ से कितना CHARGE फ्लो हो रहा है, उसको हम कहते हैं current. दोबारा रिपीट कर रही हूँ, one ampere is defined as the amount of current drawn when one coulomb of charge flows in one second. एक सेकेंड में यहाँ से इधर one coulomb of charge flow हुआ है तो उसको कहते हैं हम current. आई क्या है, current. सो क्लियर हो गया होगा आपको इसकी डेफिनेशन। सो चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में अब हम करेंगे numerical on based on current. तो फ्रेंड्स NUMERICALS इस चैप्टर में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं, तो चलिए करते हैं। क्वेश्चन क्या है, अ current ऑफ 0.5 एम्पियर। सो क्या गिवन है, current. Current को डिनोट करते हैं आई से। Current की वैल्यू है 0.5 एम्पियर, ए होती है इसकी SI unit ampere. Is drawn by a filament of an electric bulb for 10 minutes. Time दे दिया उन्होंने, कितनी देर तक फ्लो हो रहा है, 10 मिनट्स तक। मैंने कहा था कि टाइम हमेशा ही किस में होना चाहिए, सेकंड्स में। तो इसको सेकंड्स में कन्वर्ट करने के लिए मल्टीप्लाई बाय 60, बिकॉज एक मिनट में 60 सेकंड्स होते हैं, तो 10 मिनट्स में कितने सेकंड्स होंगे, 10 मल्टीप्लाई बाय 60, तो ये हो जाएंगे 600 सेकंड्स। सो क्या बोल रहा है निकालने को, find the amount of electric charge. Now we need to calculate electric charge. Q की वैल्यू निकालनी है that flows through the circuit. तो क्यू निकालना है, क्यू का formula अभी हमने कर, अभी हमने इसका current का formula करा है, I is equal to Q upon T. So friends अब I की जगह क्या रखेंगे, 0.5 वैल्यू गिवन है ऊपर, Q हमने कैलकुलेट करना है और T की वैल्यू है 600 सेकेंड्स। तो यहाँ से मेरे पास Q की वैल्यू निकलती है 0.5 मल्टीप्लाई बाय 600, क्योंकि 600 यहाँ से ऊपर चला जाएगा इक्वल टू के इस तरफ, तो ये मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ से मैं पॉइंट को हटा के नीचे 10 लगा रही हूँ और यहाँ पे 600 लिखा, 0 से 0 कैंसिल, तो ये आएगा सिक्स फाइव ज़ा थर्टी एंड इंटू टेन, ये होएगा 300 कूलम। सो इसका आंसर है 300 कूलम। बहुत ही सिंपल था ये न्यूमेरिकल, कोई डिफिकल्टी नहीं थी इसमें। सो चलिए चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। नेक्स्ट एक और क्वेश्चन है हमारे पास, इसको भी सॉल्व कर लेते हैं फटाफट। An electric current of 2 ampere दिया हुआ है, क्या है current, आई से डिनोट करते हैं current को, और ये दिया है 2 एम्पियर, ए होती है एम्पियर, ये डिनोट करते हैं एम्पियर को ए से, ये होती है इसकी एसआई यूनिट current की। So an electric current of 2 ampere passes through the wire for 2 minutes. कितनी देर के लिए पास हो रहा है ये current? 2 मिनट्स के लिए। तो दोबारा से मिनट्स में दिया है, कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे सेकंड्स में, मल्टीप्लाई बाय 60, तो चलिए ये हो जाएगा 120 seconds. So find the charge, again we need to find the charge. So I का क्या formula है current का, I is equal to Q upon T. So put कर देते हैं वैल्यूज, I की वैल्यू है 2, Q हमने कैलकुलेट करना है और T की वैल्यू है 120। सो यहाँ से Q की वैल्यू आ जाएगी 120 मल्टीप्लाई बाय 2। सो ये हो जाएगा 240 कूलम। फ्रेंड्स ये जो यहाँ पे यूनिट्स लगा रहे हैं, कूलम सी लगाया मैंने, कूलम क्यों लगाया, क्योंकि ये क्यू का या CHARGE की एसआई यूनिट होती है, ये इंपॉर्टेंट होती है लगाना, अगर आप ये छोड़ दें तो इसकी वजह से भी आपके मार्क्स डिडक्ट हो जाते हैं। सो एसआई यूनिट इंपॉर्टेंट होती है लगाना। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। नाउ फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है potential difference. अब हम पढ़ते हैं कि potential difference होता क्या है। सो फ्रेंड्स अब हमारे पास ये हमारी एक वायर है, ठीक है, वायर में हमारे इलेक्ट्रॉन्स मूव करते हैं, बट अभी ये इलेक्ट्रॉन्स कहीं आप यहीं पर रैंडमली मूव कर रहे हैं, ठीक है। तो इनको पर्टिकुलर एक डायरेक्शन में मूव करने के लिए, एक डायरेक्शन में मूव करने के लिए हमें एक potential difference क्रिएट करना पड़ता है, तभी ये मूव होते हैं। सो, पहले हम समझते हैं, यहाँ पे ये जो मैंने डायग्राम्स ड्रॉ करे हैं, हम पहले वाटर के एग्जाम्पल से समझते हैं। सो, देखिए दोनों यहाँ पे मेरी फर्स्ट डायग्राम में दोनों बीकर्स फिल्ड हैं ऑलमोस्ट ए एंड बी। तो क्या वाटर फ्लो होगा?
नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? बिकॉज दोनों बीकर्स हमारे फुल हैं, कोई भी डिफरेंस यहाँ पे नहीं है, या एक बीकर में कोई पानी कम हो तभी तो वो दूसरी तरफ मूव होगा। अब नेक्स्ट बीकर की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट डायग्राम नीचे। अब यहाँ देखिए इस बीकर में पानी कम है और इस बीकर में फुल है पानी, तो यहाँ पे कितना डिफरेंस क्रिएट हुआ ये देखिए, यहाँ इस ले-, इसका लेवल इतना था, इसका इतना, तो इतना हमने डिफरेंस क्रिएट किया। अब ये जो डिफरेंस क्रिएट किया है तो अब पानी फ्लो होगा यहाँ से इस तरफ, तो पानी इस तरफ फ्लो होएगा क्योंकि ये ऑल, ये पूरा भरा हुआ है, यहाँ प्रेशर ज़्यादा होगा तो हमारा पानी का जो फ्लो होगा वो इस तरफ। तो अब मेरा जो वाटर होगा वो फ्लो करेगा। क्यों करेगा? बिकॉज एक डिफरेंस हमने यहाँ पे क्रिएट किया है। तो ऐसा ही एक डिफरेंस हमें क्रिएट करना पड़ता है अपने इलेक्ट्रॉन्स को या CHARGE को फ्लो कराने के लिए पर्टिकुलर एक डायरेक्शन में। तो चलिए चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। सो, जो potential difference है, अब इलेक्ट्रॉन्स को जब मुझे मूव कराना है एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में, अभी ये रैंडमली मूव कर रहे हैं, किसी भी का कोई इस तरफ मूव कर रहा है, कोई इस तरफ, कोई ऊपर, कोई नीचे, तो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में इनको मूव कराने के लिए हमें ज़रूरत होती है एक बैटरी की। जब हम एक बैटरी को कनेक्ट कर देते हैं यहाँ पर, तो ये क्रिएट करती है potential difference. दोबारा रिपीट कर रही हूँ फ्रेंड्स, जैसे वाटर में हमें वाटर लेवल एक बीकर में ज़्यादा था, एक बीकर में कम, तो एक डिफरेंस क्रिएट किया था हमने वाटर के फ्लो करने के लिए। तो यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन्स या CHARGE को फ्लो करने के लिए एक डायरेक्शन में तो हम क्रिएट करते हैं potential difference, और वो potential difference कौन क्रिएट करता है? Battery. Battery is use to create a potential difference. Okay friends, तो जब मैंने बैटरी से कनेक्ट किया तो इलेक्ट्रॉन्स अब मेरे मूव करेंगे एक डायरेक्शन में, किस तरफ? अब ये नेगेटिवली चार्ज है तो पॉजिटिव साइड की तरफ, तो इस तरफ को मेरे इलेक्ट्रॉन्स मूव होंगे। तो ऐसे हम क्रिएट करते हैं potential difference और इलेक्ट्रॉन्स को मूव करवाते हैं। सेल या बैटरी चाहिए होती है potential difference क्रिएट करने के लिए। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए potential difference को हम डिनोट करते हैं कैपिटल वी से। ओके, नाउ potential difference होता क्या है? अब इस CHARGE को, ये जो CHARGE था इसके अंदर, इसको एक पॉइंट, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर ले जाने के लिए जितना काम हुआ है, जितना वर्क हुआ है, उसको हम कहते हैं potential difference. देखिए यहाँ लिखा है मैंने that work done to move a unit charge from one point to another.
वो काम जो हमने किया है एक यूनिट CHARGE या CHARGE को यहाँ एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक मूव करने के लिए, उसे हम कहते हैं potential difference. Now potential difference is equal to work upon charge. यहीं से क्लियर हो गया कि potential difference क्या होता है, कितना काम हुआ है एक चा-, वन CHARGE को फ्लो होने या वन यूनिट CHARGE को फ्लो होने के लिए एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे। सो, इसको मैथमेटिकली आप ऐसे डिनोट करते हैं, V is equal to W upon Q. Why? क्योंकि potential difference को हम डिनोट करते हैं V से, वर्क को हम डिनोट करते हैं W से और CHARGE को Q से। अब इसकी जो यूनिट होएगी वो वोल्ट होएगी, क्योंकि जो वर्क की यूनिट होती है वो होती है जूल्स और जो Q होता है CHARGE उसकी होती है कूलम। तो joule upon coulomb becomes volt. तो SI unit of potential difference is volt, denoted by capital V. Now cell और battery is used to maintain the potential difference. अभी मैंने बताया कि यहाँ पे potential difference मेंटेन करने के लिए क्या चाहिए होता है, या फिर चाहिए होगा हमें सेल या फिर बैटरी। नाउ अब जैसे CURRENT को मेजर करने के लिए एक डिवाइस की ज़रूरत थी, उसको बोलते थे AMMETER, वैसे ही potential difference को यहाँ पे मेजर करने के लिए चाहिए वोल्ट मीटर। वोल्ट मीटर एक डिवाइस होता है जो हमारा potential difference कैलकुलेट करता है। नाउ जैसे हमने स्टडी करा व्हाट इज 1 एम्पियर, पीछे हमने स्टडी किया था CURRENT के केस में कि 1 एम्पियर क्या होता है, वैसे ही आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है दैट डिफाइन 1 वोल्ट। तो आपको पता होना चाहिए ये क्या पूछ रहा है, ये potential difference के बारे में ही पूछ रहा है। और अगर आपको पता होगा potential difference क्या होता है, वर्क अपॉन CHARGE, तो आप इसको ईजिली यहाँ पे लिख सकते हैं। Now 1 volt is defined as the potential difference. 1 volt क्या होता है, एक potential difference होता है। कब? When 1 joule of work is done to move 1 coulomb of charge from one point to another. इसका मतलब है कि 1 जूल ऑफ वर्क हुआ है यहाँ से CHARGE को मूव करने में, यहाँ से एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे, तो उसे हम कहते हैं 1 वोल्ट। दोबारा रिपीट कर रही हूँ, 1 volt is defined as potential difference when 1 joule of work is done to move 1 coulomb of charge from one point to another. चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ, जिसमें अब हम करेंगे वोल्ट मीटर क्या होता है। ना वोल्ट मीटर अभी हमने पढ़ा कि वोल्ट मीटर होता है एक डिवाइस जो मेजर करता है potential difference. तो इसकी जो resistance होती है फ्रेंड वो होती है हाई। AMMETER के केस में हमने पढ़ा था कि उसकी जो resistance होती है वो लो होती है। तो यहाँ resistance वर्ड दोबारा आ गया है। तो मैंने बताया था resistance अभी के लिए आप समझ लीजिए होती है वायर की एक प्रॉपर्टी जो क्या करती है, जो अपोज करती है किसको, CHARGE को, मतलब कि वो CHARGE के फ्लो को रोकती है, तो उसे हम resistance कहते हैं। ये वायर की एक प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। तो it is always connected in parallel in a circuit. Now you can see here, मैंने यहाँ एक सर्किट डायग्राम ड्रॉ किया है।
इस सर्किट डायग्राम में हमने एक बैटरी लगाई है, स्विच लगाया है, एक बल्ब लगाया है ग्लो करने के लिए। तो जब यहाँ से करंट पास होएगा मेरा फ्रेंड्स, सो ये बल्ब ग्लो होएगा, तो वोल्ट मीटर हमेशा ही इसके पैरेलल में लगेगा। ये बल्ब है ऊपर, तो इसके साथ मैंने नीचे पैरेलल में वोल्ट मीटर लगाया है। तो इसका जो पॉजिटिव और नेगेटिव साइड होगी वो उसी तरीके से होएगी, जिस तरफ बैटरी की पॉजिटिव साइड होगी उस तरफ वोल्ट मीटर की पॉजिटिव साइड, और जिस तरफ बैटरी की नेगेटिव साइड उस तरफ वोल्ट मीटर की नेगेटिव साइड। तो इसको हमेशा ही हम यहाँ पे सर्किट डायग्राम में इस तरीके से पैरेलल में लगाते हैं इसके। लेकिन हमने जो पीछे अगर आपने हमने पढ़ा था AMMETER, उसको हमने यहाँ पे लगाया था बल्ब के साथ, यहाँ पे सीरीज में, वो सीरीज में होता है, ये वो एक लाइन में होता है उसके साथ, उसे सीरीज बोलते हैं। और ये जब पैरेलल में लगा नीचे तो ये पैरेलल। सो फ्रेंड्स, इसका सर्किट डायग्राम ये होता है। Now current always flow from higher potential to the lower potential. तो करंट हमेशा ही किस डायरेक्शन में फ्लो करेगा? हायर पोटेंशियल, जिस तरफ बैटरी की पॉजिटिव साइड है वो होती है हायर पोटेंशियल, और जिस तरफ बैटरी की नेगेटिव साइड है वो होती है लोअर पोटेंशियल। तो करंट हमेशा ही इस डायरेक्शन में जाएगा हमारा, हायर से लोअर की तरफ। तो ये होगा हमारे करंट के फ्लो की डायरेक्शन। यहाँ पे आप डायग्राम देख सकते हैं, मैंने वोल्ट मीटर का डायग्राम यहाँ पर लगाया है आपके लिए। तो आपके फिजिक्स के अगर एक्सपेरिमेंट्स होते होंगे लैब्स में, अगर आप जाते होंगे वहाँ पे ये पड़ा होगा, आप चेक कर सकते हैं, जिस पे वी लिखा होता है और जिस पे ए लिखा होता है आपको पता लग जाएगा। ए से डिनोटेड होता है AMMETER और वी से वोल्ट मीटर, ये वोल्ट मीटर है हमारा। तो चलिए बढ़ते हैं आगे अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। अब हमने potential difference स्टडी करा, तो इस पे एक दो न्यूमेरिकल भी कर लेते हैं, क्योंकि न्यूमेरिकल हमें पता ही है बहुत इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में। So find the work done, क्या निकालने का बोल रहा है friends? Work, work is denoted by W. So W हमने यहाँ निकालना है। Find the work done to shift the 4 coulomb charge. Charge दिया है 4 कूलम, भाई इसको 4 कूलम चार्ज को हमने शिफ्ट करना है ए पॉइंट से बी पॉइंट तक। तो potential difference दिया है that if potential difference is, potential difference is denoted by capital V, that is 10 volt. तो यहाँ से मुझे पता लग गया कि मुझे potential difference का formula पता है। potential difference क्या होता है? V is equal to W upon Q। हमें पता है कि potential difference होता है कि उस चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे ले जाने के लिए जितना काम हुआ है उसे कहते हैं हम potential difference. So V is equal to W upon Q. So W की जो यूनिट्स होती हैं फ्रेंड्स, दोबारा यहाँ बता रही हूँ, वो होती है जूल एंड क्या चार्ज की होती है कूलम, जिसको जूल को डोनेट करते हैं जे से, कूलम को सी से। चलिए क्वेश्चन करते हैं अपना। W निकालना है हमने, तो यहाँ से आप देख सकते हैं V की जगह हमने V की वैल्यू रख ली 10, W कैलकुलेट करना है, नीचे Q है, Q की वैल्यू है 4। यूनिट्स आपकी सारी मैच कर रही हैं तो चेंज करने की जरूरत नहीं है। सो W की वैल्यू क्या हुई 10 इंटू फोर, क्योंकि 4 ऊपर चला जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये आ गया 40। बट वो क्या ऐसा यूनिट क्या लगेगी, जे, जूल्स।
क्योंकि वर्क की जो यूनिट्स होती हैं वो होती हैं जूल्स। तो ये लगानी बहुत इंपॉर्टेंट है, यूनिट्स नहीं लगाएंगे तो आधा नंबर आपका वैसे ही डिडक्ट हो जाएगा एग्जाम में। तो चलिए न्यूमेरिकल हो गया है, चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। एक और एग्जाम्पल है मेरे पास, वो कर लेते हैं अब हम। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये question. Find the work done. Now we need to calculate work. Work निकालना है हमने यहाँ पर। टू शिफ्ट, किसको शिफ्ट करते हैं हम हमेशा? CHARGE को, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक। तो CHARGE दिया है हमारे पास Q is equal to 20 coulomb. अब ध्यान से देखिए, उसने कहा है find the work done to shift the 20 coulomb charge from a point of potential, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक हम CHARGE को ट्रांसफर करते हैं, ऐसे मान लेते हैं। तो इस पॉइंट का पोटेंशियल दिया उसने 10 वोल्ट और दूसरे पॉइंट का दिया है 25 वोल्ट। उसने potential difference नहीं दिया, उसने दो पॉइंट्स का मुझे पोटेंशियल बता दिया है कि यहाँ पे 10 वोल्ट है और बी पॉइंट पे 25। तो हम potential difference कैलकुलेट कर सकते हैं। डिफरेंस कैलकुलेट करना है 25 माइनस 10, मतलब potential of B minus potential of A. तो ये आ जाएगा मेरे पास 25 में से 10 जब डिडक्ट हुआ तो कितना बचा फ्रेंड्स, 15 वोल्ट। तो ये है मेरा potential difference की वैल्यू इस केस में। तो वर्क क्या होता है, work is equal to V into Q. अब डायरेक्टली हम लगा सकते हैं work is equal to V into Q, क्योंकि हमें पता है potential difference क्या होता है, वर्क अपॉन क्यू। तो यहाँ से वर्क निकल सकता है, क्यू ऊपर चला जाएगा V into Q. So work calculate करना है, वी की वैल्यू है 15 मल्टीप्लाई बाय क्यू की वैल्यू है मेरे पास 20। तो चलिए फटाफट से कैलकुलेशन कर लीजिए। तो ये आएगा मेरे पास 300 जूल्स। वर्क की यूनिट होती है जूल्स। तो चलिए ये क्वेश्चन भी हो गया है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। नाउ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ohms law. What is Ohm's law now? इसको पढ़ने के लिए पहले हम ये जो डायग्राम मैंने यहाँ पे बनाए हैं इन्हें स्टडी कर लेते हैं। ये अभी हमने potential difference के केस में स्टडी करा था, वैसे वही है ये सेम चीज़ कि अगर हमने मान लेते हैं, देखिए फर्स्ट बीकर में मैंने क्या किया है, यहाँ पे इसका लेवल इतना है पानी का और इसका लेवल फुल है, तो यहाँ पे इतना डिफरेंस है हमारे पास, देख सकते हैं आप कितना डिफरेंस है यहाँ पे पानी का, इतना। तो जब मेरे पास potential difference कम है तो पानी के जब जो पानी का फ्लो होएगा वो भी कम होएगा, ठीक है। जब potential difference ज़्यादा, अब देखिए यहाँ पे डिफरेंस ज़्यादा है दोनों बीकर्स में पानी का, तो उसी तरीके से यहाँ पे पानी का जो फ्लो होगा वो बहुत ज़्यादा होगा। जी, मतलब कहने का जितना ज़्यादा potential difference उतना ज़्यादा फ्लो, जितना कम उतना current का भी फ्लो कम। सो, ऐसा ही होता है हमारा कि जो potential difference है that is directly proportional to I. मतलब अगर वी बढ़ा तो आई भी बढ़ेगा, और V अगर कम हुआ तो I भी कम होगा। मतलब potential difference ज़्यादा तो current का फ्लो भी ज़्यादा होगा, और अगर potential difference कम तो current का फ्लो भी कम होगा। So mathematical expression of Ohm's law में यही चीज़ है that V is directly proportional to I. So V directly proportional क्यों है, क्यों कह रहे हैं हम V directly proportional to I? Because हमने बताया कि अगर potential difference बढ़ा तो current का फ्लो भी बढ़ा, लेकिन अगर potential difference कम हुआ तो current का फ्लो भी कम होगा। जैसे इन एग्जाम्पल्स में हमने वाटर के एग्जाम्पल से स्टडी करा है ऊपर। सो, अब ये जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन है इसको हटाने के लिए मुझे कोई कांस्टेंट टर्म चाहिए होगी यहाँ पे, तो वो होती है हमारी यहाँ पे आर। नाउ ये आर क्या है फ्रेंड्स, यहाँ पे ये होती है resistance. अब आप देखेंगे कि resistance वर्ड तीन बार आ चुका है, लेकिन अभी तक टॉपिक नहीं आया इसका, बस आने वाला है, इसके बाद ही करेंगे हम resistance क्या होता है। सो, यहाँ पे जब हम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन हटाएँगे तो यहाँ पे इसके लिए कांस्टेंट टर्म चाहिए होगी, वो होगी आर। तो आर इज द resistance. तो यहाँ से Ohm's law states that V is directly proportional to I, या फिर आप कह सकते हैं V is equal to R I. ये मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है। चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। अब है हमारे पास ohms law. तो इन डेफिनेशन टर्म्स, पीछे हमने इसकी मैथमेटिकल एक्सप्रेशन पढ़ी है, बट अब हम पढ़ लेते हैं कि Ohm's law definition point of view से अगर कोई पूछ ले तो क्या होता है। सो potential difference क्या होता है friends, that potential difference across the two points of a metallic conductor is directly proportional to the current. अभी हमने करा that V is directly proportional to I, वही उसने लिखा है। ये potential difference V होता है हमारा, potential difference across the two points of a metallic conductor is directly proportional, directly proportional sign to the current. किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? Current. I is denotes the current passing through the circuit provided its temperature remains constant. Means temperature constant रहेगा तो हमारी ये चीज़ वैलिड होगी, V is directly proportional to I. Now यहाँ पे मैंने यही चीज़ लिखी है, V directly proportional to I, और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन जब मैंने हटाया तो we need a constant and that is the resistance, R is the resistance here. लिख दिया मैंने V क्या है, potential difference, R है resistance और I है current. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है ohms law और इसकी मैथमेटिकल नोटेशन। अब आप यहाँ पे एक ग्राफ देखेंगे मेरा कि एक तरफ मेरी वाई एक्सिस पे V है, potential difference है, और दूसरी तरफ एक्स एक्सिस पे है current, I denotes the current. तो इसका जो ग्राफ बनेगा वो एक स्ट्रेट लाइन बनेगा। क्यों बनेगा? बिकॉज हमने स्टडी करा अभी कि अगर मेरा potential difference बढ़ा तो मेरा आई भी बढ़ा, ठीक है। अगर potential difference घटा तो current का फ्लो भी कम हुआ। तो उस केस में ये मेरा ग्राफ क्रिएट होता है। कोई पूछ सकता है आपसे ग्राफ बनाने को, तो इस तरीके से हम उसका ग्राफ बनाएंगे। तो चलिए चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। अब दोस्तों जो वर्ड हम अभी तक पढ़ते आ रहे थे resistance, तीन जगह आ गया था, एक current में आ गया, फिर उसके बाद potential difference में आ गया, फिर उसके बाद अभी हमने ohms law पढ़ा उसमें भी ये वर्ड आ गया resistance. तो अब फाइनली हम स्टडी कर ही लेते हैं इसको कि resistance होता क्या है। सो, सबसे पहले जान लीजिए कि resistance को डिनोट करना है कैपिटल आर से, तो जहां पे भी कैपिटल आर यूज होगा that will be the resistance. अब ये resistance होता क्या है? Resistance बहुत ही सिंपल है, कुछ नहीं है इसमें। Resistance सिर्फ एक प्रॉपर्टी होती है आपकी, जो मेटल्स या वायर्स यूज होती हैं current पास करने के लिए आपके घरों तक या CHARGE का फ्लो होता है जिनमें, तो उनकी एक प्रॉपर्टी है ये। वो क्या करती हैं? टू रेजिस्ट और oppose the flow of charge. ये CHARGE के फ्लो को रोकती हैं, ठीक है, CHARGE के फ्लो को रोकती हैं ये। ये जो प्रॉपर्टी होती है resistance, it is a property of a conductor to resist और oppose the flow of charge. Charge के फ्लो को रोकने वाली प्रॉपर्टी को हम क्या कहते हैं? Resistance. Now we have studied that V is directly proportional to I, ये पढ़ा था अभी हमने पीछे, वहीं से हमने ये निकाला था V is equal to I into R, या फिर कह लीजिए V is equal to R into I, क्योंकि प्रोपोर्शनल का साइन हटाना था तो R लगेगा, एक कांस्टेंट टर्म चाहिए होगी। नाउ यहाँ से मेरे पास R की वैल्यू निकल आई, R is equal to V upon I, ये लिखा है मैंने R is equal to V upon I। तो resistance की वैल्यू यहाँ से निकल सकती है। अब अब resistance का एक formula मिल गया है फ्रेंड्स आपको, R is equal to V upon I। Now हर जगह हम पढ़, पढ़ते आ रहे हैं कि S I unit, S I unit, अब यहाँ पे भी resistance की एस आई यूनिट होती है ओम्स, और ओम को हम डिनोट करते हैं इस साइन से, ये इस तरीके से साइन बनता है ओम्स का। Okay friends, now define one ohm, हमने पढ़ा current के केस में डिफाइन वन एम्पियर, फिर potential difference के केस में डिफाइन वन वोल्ट। अब resistance के केस में भी हम पढ़ लेते हैं कि वन ओम्स क्या होता है friend. So one ohm is defined as the resistance. अब वन ओम क्या है? Resistance ही है, resistance of a conductor जिसमें potential difference कितना होगा, with a potential difference of one volt applied to the ends through which one ampere current flows. तो ये देखिए R is equal to V I formula बना था यहाँ पे, तो इसी को हमने यहाँ पे डेफिनेशन टर्म्स में लिख दिया है that one ohm is defined as the resistance. One ohms क्या होता है? Resistance होती है of a conductor with a potential difference, जिसमें potential difference होगा वन वोल्ट और मेरा current जो होगा वो होगा वन एम्पियर।
बहुत ही सिंपल था। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। अब फ्रेंड्स, CURRENT को मेजर कर रही थी एक डिवाइस जिसको हम कहते हैं AMMETER, potential difference को मेजर कर रही थी एक डिवाइस जिसको हम कहते हैं वोल्ट मीटर। नाउ अब यहाँ पे resistance को मेजर कर रही है, कौन है वो device? Rheostat, R H E O S T A T, rheostat. इसका डायग्राम मैंने यहाँ पे लगाया है, फिजिक्स लैब में कभी जाइएगा तो देखिएगा, सर को बोलिएगा कि हमें दिखाइए। तो ये होता क्या है? It is an electronic device use to control the current by varying the resistance. ये एक डिवाइस होता है जो CURRENT, CURRENT को कंट्रोल करता है। किस तरीके से? Resistance की वैल्यू को वेरी करके। Resistance की वैल्यू को आप वेरी करेंगे तो CURRENT के फ्लो को आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो उस डिवाइस को हम कहते हैं रियोस्टैट। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। चलिए अब हम कर लेते हैं NUMERICALS, NUMERICALS ऑन RESISTANCE और ohms law कह लीजिए, क्योंकि जो हमारा resistance का formula है R is equal to V upon I, वो कहाँ से डिराइव्ड है? ohms law से ही, because V is directly proportional to I। तो यहीं से हमारे पास ये formula निकल के आया है। तो चाहे आप कह लीजिए ये resistance के न्यूमेरिकल है या ohms law के। Now calculate the amount of current. What we need to calculate? Current. Current is denoted by I. Calculate the amount of current drawn by a 10 ohm resistor. अब देखिए resistance की वैल्यू दी है 10 ohms, because हमें पता है इसकी जो यूनिट होती है वो होती है ohms, ohms का साइन होता है ये, तो ये दी है resistance. If connected to a 60 volt battery, battery V voltage दे दी है 60 वोल्ट, potential difference है ये हमारा। तो चलिए अब यहाँ पे मुझे आर गिव, आर गिवन है, वी गिवन है और आई निकालना है, तो कौन सा formula लगेगा? Resistance का, R is equal to V upon I. Now R की वैल्यू गिवन है 10, वी की गिवन है 60, लेकिन आई हमें कैलकुलेट करना है। तो यहाँ से आई की वैल्यू, आई को मैं ऊपर शिफ्ट कर दिया मैंने, ठीक है, और 60 के नीचे 10, बिकॉज ये नीचे जाएगी वैल्यू और आई ऊपर चला जाएगा तभी हमारी वैल्यू निकलेगी। तो ये मेरा कैंसिल हो गया, तो यहाँ निकला 60 एम्पियर। एसआई यूनिट लगानी बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। CURRENT की वैल्यू निकल गई 6 एम्पियर। बहुत ही सिंपल था ये न्यूमेरिकल। चलिए चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। नाउ फ्रेंड्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपको कभी क्वेश्चंस आ जाते हैं, मैं बताऊंगी किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। तो देखिए जो कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जिनके ऊपर resistance डिपेंड करती है कि resistance ज़्यादा हो या कम, तो वो कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं। तो पहला फैक्टर है लेंथ। एक डायग्राम यहाँ ड्रॉ कर रही हूँ, एक वायर है ठीक है, इसमें हमारा चार्ज फ्लो हो रहा है, करंट फ्लो हो रहा है, इसकी लेंथ है एल, और ये जो एरिया है यहाँ पे, इसकी जो थिकनेस कह लीजिए, इसे कहते हैं, इस थिकनेस को कहते हैं area of cross section. Area of cross section, length को डिनोट करते हैं एल से और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन को डिनोट करते हैं कैपिटल ए से। तो फ्रेंड्स resistance, पहला पॉइंट है resistance is directly proportional to the length of the conductor. मतलब ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है लेंथ के, मतलब जितनी ज्यादा लेंथ होएगी वायर की उतनी ज्यादा मेरी resistance होएगी, ठीक है। वैसे ही resistance is inversely proportional to the area of cross section, मतलब कि जो resistance है that is inversely one upon A, inversely proportional, मतलब अगर एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कह लीजिए इस एरिया को, या इसकी थिकनेस कह लीजिए, जितनी ज़्यादा वायर मोटी होगी उतनी resistance कम होगी। उल्टा चलेगा इसमें कंसेप्ट, तभी इनवर्सली प्रोपोर्शनल बोला है कि जितनी ज़्यादा मोटी वायर थिकनेस ज़्यादा उतनी resistance कम, और जितनी वायर पतली होगी उतनी ही resistance ज़्यादा होगी। Now third point, resistance depends on the nature of the material. अब कौन सा, ये जो मटेरियल यूज हुआ है कौन सा है, सिल्वर है कि आयरन है, कौन सा यूज हुआ होगा, तो उस पर भी resistance डिपेंड करती है, क्योंकि जो सिल्वर की resistance होती है वो तो होती है कम, बट जो आयरन की resistance होती है वो होती है ज़्यादा। तो इस पे भी डिपेंड करता है कि resistance कम होगी या ज़्यादा, नेचर ऑफ द मटेरियल पे। फोर्थ पॉइंट है resistance depends upon the temperature of the conductor, कि conductor का टेम्परेचर, अगर conductor का टेम्परेचर ज़्यादा है तो resistance ज़्यादा होगी। आप ऐसे लिख सकते हैं टेम्परेचर टी, सो या कैपिटल टी ले लीजिए, यहाँ पे ये है टेम्परेचर। तो अगर टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो resistance भी ज़्यादा होगी, और अगर टेम्परेचर कम होगा तो resistance भी कम होगी। तो ये कुछ चार पॉइंट्स हैं जिन पे आप, अ, डिपेंड करती है resistance की वैल्यू। चलिए अब करते हैं फर्दर नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। सो, यहाँ पे मैंने डायग्राम ड्रॉ किया है। नाउ अब हमने पीछे पढ़ा था that R is directly proportional to L, जितनी ज़्यादा लेंथ उतनी ज़्यादा resistance, और R is inversely proportional to area of cross section. अब इन दोनों फैक्टर्स को अगर मैं कंबाइन कर दूं तो आर की वैल्यू क्या होगी। अब आ, ये जो यहाँ पे प्रोपोर्शनल का साइन है इसको हटाने के लिए कांस्टेंट वैल्यू चाहिए होगी, तो ये है कांस्टेंट वैल्यू यहाँ पे, इसको बोलते हैं रो का साइन, और इनको हमने कंबाइन कर दिया आर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था एल और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल था ए, दोनों को कंबाइन किया तो ये आया। और इसका जो प्रोपोर्शनल साइन था उसको हटाने के लिए यहाँ पे कांस्टेंट वैल्यू की ज़रूरत थी, वो था ये साइन। तो इस साइन को बोलते हैं रो का साइन बोल सकता है, आर एच ओ रो, ठीक है। इसे हम कहते हैं फ्रेंड्स resistivity. क्या कहते हैं? resistivity. सो, यहाँ से ये रिलेशनशिप आ गया आपके पास कि आर किस किस पे डिपेंड करता है। देखिए आर किस पे डिपेंड करता है, आर resistivity पे भी डिपेंड करता है और आर एल पे भी, लेंथ पे भी डिपेंड करता है और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन पे भी डिपेंड करता है। तो यहाँ से देखिए जो इसके आर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है resistivity और लेंथ भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, बट इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है ए। ए के साथ उल्टा चलता है इसका, अगर एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ज़्यादा तो resistance कम, लेकिन resistivity ये जो है यहाँ साइन रो का साइन ये है resistivity, अगर resistivity है ज़्यादा तो resistance भी है ज़्यादा, लेकिन resistivity अगर कम है तो resistance भी होगी कम। और वैसे ही लेंथ के साथ है इसका, लेंथ के साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, लेंथ अगर ज़्यादा तो resistance ज़्यादा। तो ये जो मैंने यहाँ पे कांस्टेंट यूज़ करा है इसे जो हम कहते हैं resistivity. अब पढ़ते हैं हम फर्दर कि ये होती क्या है। चलिए resistivity क्या है, resistivity पहले हम पढ़ लेते हैं that it is denoted by a rho sign. Rho का सिंबल ये होता है, इस तरीके से बनाते हैं हम आप इसे। Now it is a fundamental property of a material that resist और oppose the flow of electric current. अब देखिए जैसे resistance एक प्रॉपर्टी थी CONDUCTOR की या मेटल्स की, वैसे ही ये भी एक फंडामेंटल प्रॉपर्टी है मटेरियल की जो क्या करती है, दैट रेजिस्ट और oppose the flow of electric current. Resistivity किसको रोकती है? फ्लो ऑफ electric current को। लेकिन पीछे हमने resistance पढ़ा था, resistance क्या करती है? वो CHARGE के फ्लो को रोकती है, that oppose the flow of charge, resistance. और resistivity करती है अपोज किसको करती है? फ्लो ऑफ electric current को। तो हमारे पास रिलेशनशिप ये निकल के आया था that R is equal to rho L upon A. तो ये है, यहाँ से एक formula निकल के आया है resistance, resistivity, या फिर आप कह सकते हैं कि फैक्टर्स, किन फैक्टर्स पे resistance डिपेंड करती है। तो इस फॉर्मूले से हमारे पास निकल के आ गया किसका formula, resistivity का। Resistivity is equal to R into area of cross section upon length, यहीं से ये डिराइव हुआ है। Now SI unit of resistivity is ohm metre. Ohm metre को हम कैसे लिखेंगे? ऐसे ओम का साइन लगाएँगे, उसके साथ मीटर का साइन जब लगेगा तो ये होगी resistivity, लेकिन जब सिंगल ओम लगा होगा तो ये होगा resistance और ये होएगी resistivity. चलिए चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ।
तो resistivity के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, हम उनको डिस्कस कर लेते हैं यहाँ पे। जैसे resistance एक कांस्टेंट है, वैसे ही resistivity भी एक कांस्टेंट टर्म है, ठीक है। जैसे एक सिल्वर ले लीजिए, एग्जाम्पल मैंने यहाँ लिया है सिल्वर। जो सिल्वर की resistivity होती है वो होती है 1.6 point six into ten raise to power minus eight ohm metre, ये इसकी एसआई यूनिट है। अब ये जो वैल्यू है फ्रेंड्स, ये कांस्टेंट है, ये चेंज होने वाली वैल्यू नहीं है। ये सिल्वर की जो resistivity होगी वो यही वैल्यू रहेगी हमेशा। चलिए फर्दर चलते हैं next point, the range of resistivity of metals and alloys. अब जो मेटल्स और एलॉयज की resistivity की रेंज होती है वो ये है ten raise to power minus eight to ten raise to power minus six ohm metre. मतलब कि जो मेटल्स और एलॉयज की resistivity की वैल्यू होगी वो इसके बीच रहेगी। और अगर आप देख सकते हैं नेगेटिव में है वैल्यूज तो ये कम है, मेटल्स और एलॉयज की resistivity कम होती है। सेकंड थर्ड पॉइंट देखिए, range of resistivity of non metals. अब जो नॉन मेटल्स हैं, नॉन मेटल्स जैसे इंसुलेटर्स हैं हमारे, उनकी जो resistivity है वो देखिए क्या है, ten raise to power twelve to ten raise to power seventeen ohm metre. अब ये देखिए कितनी ज़्यादा है, किसके बीच में लाई कर रही है, ten raise to power twelve से लेके ten raise to power seventeen के बीच, और कितनी ज़्यादा वैल्यू है। इंसुलेटर्स की resistivity ज़्यादा होती है, लेकिन जो मेटल्स और एलॉयज होते हैं उनकी resistivity कम होती है। तो मेटल्स और एलॉयज को तभी यूज़ किया जाता है, किस लिए, मेटल्स यूज़ होते हैं ना हमारे, जैसे कॉपर है, कॉपर यूज़ होता है वायर के अंदर, वायर के अंदर क्या चीज, वायर के अंदर का क्या यूज़ होता है, कॉपर मटेरियल। क्यों? बिकॉज इसमें current जो है इजीली फ्लो कर सकता है, लेकिन बाहर जो होता है वो प्लास्टिक का मटेरियल होता है, ताकि हमें क-, किसी को current ना लग सके, क्योंकि प्लास्टिक क्या है, इंसुलेटर है, it is not a good conductor of electricity. But जो कॉपर अंदर वायर है it is a good conductor of electricity. तो ये, ये ऐसे मेटल्स या जो एलॉयज है इनकी क्या होती है, resistivity बहुत ही कम होती है। तो resistivity अगर कम होएगी, जान लीजिए अगर resistivity कम है तो resistance भी कम है। तो ये दोनों वैल्यूज अगर किसी मेटल की कम है तो इट मीन्स इनमें current इजीली फ्लो कर सकता है। लेकिन ऑपोजिट साइड अगर हम नॉन मेटल्स की बात करें तो उनकी resistivity काफ़ी ज़्यादा होती है। तो अगर उनकी काफ़ी ज़्यादा होती है तो उनमें इसीलिए क्या होता है कि current हमारा इजीली फ्लो नहीं हो सकता है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है, copper and aluminium are used for electrical transmission as they have low resistivity. अभी मैंने ऊपर एग्जांपल लिया है कॉपर का, ये देखिए वायर जो होती है कॉपर की, ये यूज होती है हमारे इलेक्ट्रिकल ट्रांसमिशन में, current को ट्रां-, अ, current को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक या हमारे घरों तक पहुंचाने के लिए कॉपर वायर्स यूज़ की जाती है। क्यों? बिकॉज इनकी resistivity बहुत ही लो होती है। अगर इनकी resistivity लो है तो resistance अल्टीमेटली लो है, और इस ये दोनों वैल्यूज लो होने के कारण current इजीली फ्लो हो सकता है। नेक्स्ट पॉइंट है, alloys used in electrical heating devices नाउ अब हमारे जो इलेक्ट्रिकल हीटिंग डिवाइसेस हैं जो घरों में यूज़ होते हैं, कौन-कौन से यूज़ होते हैं इलेक्ट्रिक हीटिंग डिवाइसेस? जैसे कि आयरन प्रेस यूज़ होती है, टोस्टर यूज़ होता है फ्रेंड्स, ये होते हैं मेरे हीटिंग डिवाइसेस। तो ये घरों में यूज़ होते हैं। इनमें जो मटेरियल होता है वो कौन सा होता है? Alloys. Alloys are used in electrical heating devices as their resistivity is high, क्योंकि इनकी जो resistivity होती है बहुत ज़्यादा। ये होते हैं आयरन, या आयरन की बात हो रही है, प्रेस जिससे आप कपड़े प्रेस करते हैं, उनमें जो एलॉयज यूज होते हैं, क्यों? बिकॉज उनकी resistivity हाई होती है। resistivity हाई होने के कारण क्या होता है, वो जल्दी गर्म हो जाती हैं लेकिन जलती नहीं है, है ना, वो जल जलती भी नहीं है, जलाती नहीं है चीज़ों को, तो इसीलिए उनको यूज़ किया जाता है। They do not burn readily या ईजिली, दे वो ईजिली बर्न नहीं होती हैं, तभी इसीलिए हम हमारे घरों के जो इलेक्ट्रिकल, अ, हीटिंग डिवाइसेस होते हैं उनमें एलॉयज यूज़ किए जाते हैं, बिकॉज उनकी जो resistivity होती है वो क्या होती है, वो ज़्यादा होती है। ज़्यादा होने के कारण वो जल्दी गर्म होते हैं, बर्न नहीं हो सकते हैं, ठीक है, बर्न ना होंगे क्योंकि उनका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है फ्रेंड्स वो बहुत हाई होता है। मेल्टिंग पॉइंट हाई होने के कारण वो कभी भी बर्न अप नहीं हो सकते हैं। तो यहीं से क्वेश्चन आता है आपके पास कि भाई आपके घरों में जो टोस्टर है, आयरन है, उनमें एलॉयज क्यों यूज़ किए जाते हैं, या आपके जो इलेक्ट्रिकल ट्रांसमिशन है उसमें कॉपर या एल्यूमिनियम की वायर क्यों यूज़ होती है, तो आप बेस्ट एक्सप्लेन कर सकते हैं बिकॉज उसकी resistivity के बारे में एक्सप्लेन कर सकते हैं। हमने पढ़ा कॉपर और एल्यूमिनियम या कह लीजिए मेटल्स और एलॉयज़ की resistivity बहुत ही लो होती है, इसीलिए उनको इलेक्ट्रिकल ट्रांसमिशन के लिए यूज़ किया जाता है। लेकिन जो घरों में इलेक्ट्रिकल हीटिंग डिवाइसेस होते हैं जैसे प्रेस हो गई या टोस्टर हो गया, उनमें एलॉयज यूज़ होते हैं क्योंकि उसकी resistivity बहुत ज़्यादा होती है। ज़्यादा होती है तो वो जल्दी बर्न अप नहीं होते हैं, they do not burn readily. And क्या होता है, मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा हाई होता है। मेल्टिंग पॉइंट हाई होने के कारण ही वो ईजिली बर्न अप नहीं हो सकते हैं। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट स्लाइड की तरफ, कर लेते हैं अब resistivity पे भी कुछ क्वेश्चंस कर लें फटाफट। सो, चलिए resistivity पे फटाफट से क्वेश्चन कर लेते हैं। Calculate the resistivity of a material. Now we need to calculate resistivity. Resistivity is denoted by rho sign of a wire of resistance 100 ohm. We अब resistance दिया है 100 ohms, ohm का साइन होता है ये, एंड लेंथ दी है हमारे पास कितनी, 500 मीटर। नाउ डायामीटर गिवन है फ्रेंड्स। अब आप यहाँ पे देखिए, पहले हम formula देख लेते हैं कि हमने क्या निकालना है, resistivity. तो resistivity का जो formula होता है वो होता है Resistivity is equal to resistance into area of cross section upon length, ये मेरा formula है। तो यहाँ से मेरे पास दो वैल्यूज गिवन है, क्या आर की वैल्यू गिवन है 100, लेकिन ए की वैल्यू गिवन नहीं है, तो ए को मैंने अभी एज इट इज रखा। लेंथ दी है मेरे पास 500 और इनके यूनिट्स भी ठीक है, मीटर है, ओम, ये होना चाहिए था। अब एरिया निकालने के लिए फ्रेंड्स डायामीटर गिवन है, हमें पता है ये जो वायर में एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन होता है ये, ये सर्कल की फॉर्म में है, तो सर्कल का एरिया क्या होता है friends, pi r square, pi r square होता है, हमने पढ़ा है एरिया ऑफ सर्कल। तो एरिया ऑफ सर्कल अगर पाई आर स्क्वायर होता है, ये डायामीटर गिवन है, तो डायामीटर अगर गिवन है तो यहाँ से रेडियस कितनी हो जाएगी, इसकी हाफ, अगर हाफ हो गई तो ये होगी 0.1 एम एम, तो ये हो गई रेडियस। लेकिन फ्रेंड्स रेडियस दिया है मिलीमीटर में, तो इसको कन्वर्ट कर लेते हैं मीटर में। तो रेडियस को जब मैंने मीटर में कन्वर्ट किया तो ये आएगा one point one into ten raise to power minus three metre, ये होती है इसकी कन्वर्जन। तो अगर आप हटाना चाहें यहाँ से पॉइंट को तो हटा सकते हैं, तो मेरे पास आ जाएगा one into ten raise to power minus four metre. So friends कर लेते हैं सॉल्व, वैल्यूज पुट कर देते हैं। एरिया होता है, अब देखिए यहाँ लिखेंगे hundred upon five hundred multiply by, अब एरिया क्या होता है पाई आर स्क्वायर, ये लिखा formula, पाई की वैल्यू होती है ट्वेंटी टू बाय सेवन। अब आर का स्क्वायर करना है फ्रेंड्स, तो पहले यहाँ से ये वाला पार्ट मैं रब कर लेती हूँ इतना, ये हमने वैल्यू निकाल ली है अपनी रेडियस की, डायमीटर का हाफ होता है। सो चलिए अब ये है पाई की वैल्यू, आर की वैल्यू क्या निकली है, आर की वैल्यू निकली है one into ten raise to power minus four. अब इसका स्क्वायर होगा, आर का स्क्वायर होएगा यहाँ पे। चलिए सॉल्व करते हैं इसे, ये कैंसिल आउट हो रही हैं, तो मेरे पास ये आया one upon five into twenty two by seven into one into ten raise to power minus eight. तो हमने अपने स्क्वायर का ब्रैकेट खोल दिया। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे फ्रेंड्स तो हमारे पास आएगी value six point two eight into ten raise to power minus nine ohm metre. ये इसकी एसआई यूनिट है ओम मीटर, बिकॉज ये हमने निकाला है resistivity. तो ऐसे हमने इस क्वेश्चन को करना है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, कुछ नहीं था। आपको एरिया ऑफ सर्कल पता होना चाहिए, पाई आर स्क्वायर, और इसको कन्वर्ट करना आना चाहिए। डायामीटर होता है, गिवन है डायामीटर, डायामीटर अब रेडियस निकालेंगे तो रेडियस होता है इसका हाफ, इसका हाफ किया, हाफ करने के बाद ये मिलीमीटर में गिवन है, बट हमें तो मीटर में चाहिए था, तो हमने इसको कन्वर्ट कर लिया मीटर में, into ten raise to power minus three. Metre से जब मिलीमीटर में कन्वर्ट करते हैं तो ये कन्वर्जन प्रोसेस रहता है। तो चलिए देखते हैं अपना नेक्स्ट स्लाइड।
Now if a wire is folded from its mid point, एक वायर है फ्रेंड्स, ले लेते हैं ऐसे, दिस इज अ वायर, इसकी लेंथ है कुछ एल, ओके, और इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन भी होगा ए। तो वो कह रहा है अगर इस वायर को मैं फोल्ड कर दूं मिड पॉइंट से, मान लीजिए वायर छोटी हो गई, अब ऐसे फोल्ड कर दिया मैंने इसे, तो लेंथ क्या हो गई, न्यू लेंथ क्या हुई, L by two, L dash है मेरी न्यू लेंथ, वो क्या हो गई एल बाय टू। लेकिन जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन था वो बढ़ गया, डबल हो गया, तो ए डैश नया वाला area of cross section twice of A, पहले वाले के ट्वाइस हो गया, और लेंथ पहले वाले से हाफ हो गई जब किया। So by what factor will the resistance change? तो पहले केस में resistance क्या आएगा, इस केस में R is equal to rho L upon A, ये फर्स्ट केस में मेरा निकलेगा इस केस में। अब इस केस में वैल्यूज अगर पुट करेंगे तो न्यू resistance क्या निकलेगी, रो, कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी तो सेम ही रहेगा, तो एल की वैल्यू यहाँ पे क्या है, एल डैश, एल डैश की वैल्यू क्या है, एल अपॉन टू। वैसे ही एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना है, multiply by one upon two A, twice है। तो अब ये क्या हुआ मेरा फ्रेंड्स, ये क्या बनी मेरी new resistance, rho L upon two two ज़ा फोर ए। तो ये बना वन अपॉन फोर बाहर ले लिया मैंने, अंदर क्या बचा, रो एल अपॉन ए। तो अगर आप देखेंगे रो एल अपॉन ए इसके बराबर है, रो एल अपॉन ए किसके बराबर है, इक्वल टू आर। तो यहाँ से इस तरफ जो नया वाला resistance है वो वन और फोर्थ हो गया किसके, पुराने वाले resistance के। तो ये है मेरी resistance नई वाली। तो इसने यही पूछा था कि किस फैक्टर से जो होगा resistance चेंज होएगा, तो वन फोर्थ हो गया हमारा, जो नया वाला resistance था वो वन फोर्थ हो गया पुराने वाले। पुरानी वाली resistance मेरी ये थी, ये जब मैंने वायर को कर दिया हाफ लेंथ कर दी इसकी आधी और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन बढ़ गया, डबल हो गया, तो क्या हुआ, resistance भी क्या हुई, वन फोर्थ हो गई मेरी पुरानी वाली के। ठीक है, बहुत ही सिंपल था ये, इंपॉर्टेंट है ये वाला क्वेश्चन, ध्यान से कर लीजिए, कर लीजिएगा इसे। सो, चलिए चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। Now let's take a recap कि हमने इसमें पढ़ा क्या क्या। सबसे पहले हमने स्टडी करा, नंबर वन हमने स्टडी करा था CHARGE, कि CHARGE क्या होता है। CHARGE is denoted by Q, Q is equal to N into E, मतलब टोटल CHARGE अगर हम देखें that is number of electrons into charge upon one electron, तो ये होता है इसका formula. सेकंड हमने क्या पढ़ा फ्रेंड्स, current.
current पढ़ा था, current को डिनोट करते हैं आई से। So I is equal to Q by T. Q क्या है? CHARGE, और टी क्या है? टाइम। थर्ड हमने क्या पढ़ा फ्रेंड्स? Potential difference. हमने पढ़ा था potential difference. Potential difference को कैपिटल वी से डिनोट करते हैं और ये क्या होता है? Work upon charge, W upon Q. तो ये होता है मेरा potential difference, work upon Q, मतलब कि कितना काम हुआ है उस CHARGE को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे ले जाने के लिए, उसे कहते हैं potential difference. चौथा, उसके बाद हमने क्या किया potential difference के बाद? ohms law. क्या बोलता है Ohm's law? That V is directly proportional to I. ये दो चीजें मैंने ऊपर पढ़ी, आई पढ़ा था और वी, तो ये क्या है? दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। पहले पढ़ा current, फिर potential difference. तो ohms law में क्या हुए? दोनों यूज हुए, V is directly proportional to I. क्या बोला? current, अगर potential difference बढ़ गया तो current का फ्लो भी बढ़ गया, अगर potential difference घट गया तो current का फ्लो भी घट गया। फिफ्थ हमने क्या पढ़ा? Resistance. सिक्स हमने पढ़ा resistance. Resistance क्या होता है? R is equal to V upon I. जब resistance R is equal to V upon I. अब resistance क्या था? Resistance हमने पढ़ा था कि CHARGE के फ्लो को जो रोकता है वो CONDUCTOR की ऐसी प्रॉपर्टी। सिक्स हमने क्या पढ़ा? resistivity. सिक्स हमने पढ़ा resistivity. Resistivity भी क्या है? एक, अ, CONDUCTOR की प्रॉपर्टी है जो क्या बोलती है, वो बो-, यहाँ पे लिख देते हैं इसका formula. वो कहती है कि किसको अपोज करती है ये resistivity? फ्लो ऑफ current को। Resistance किसको करती है? फ्लो ऑफ CHARGE को। Resistivity किसको करती है? फ्लो ऑफ current को। तो resistivity क्या होती है? Rho is equal to resistance L upon A. तो यहाँ से ये चीजें हमने अभी तक पढ़ी हैं, बाकी की हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे जो हमारे टॉपिक्स रह गए हैं। फ्रेंड्स हमारे टॉपिक्स देखिए कौन-कौन से रह गए हैं। एक रह गया है resistance इन सीरीज, और रह गया है resistance इन पैरेलल, और रह गया है हीट, और रह गया है पावर। तो ये हम अपनी सेकंड वाली वीडियो में आपके लिए लेके आएंगे। इस वीडियो में हमने ये वाले टॉपिक्स अपने कवर कर लिए हैं। चलिए फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। अब हम आपके लिए नेक्स्ट वीडियो में पार्ट 2 जो मेरी वीडियो होगी ELECTRICITY पे, उसमें हम करेंगे अपनी resistance in series, in parallel and heat and power. तो फ्रेंड्स जिन्हें हमारी वीडियो बहुत ही पसंद आ रही है, जिनके कंसेप्ट्स बहुत ही क्लियर हो रहे हैं, वो काइंडली इस वीडियो पे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। और हमें अगर आप चाहते हैं कि ये कंटेंट आप तक पहुंच जाए तो कमेंट में अपनी ईमेल आईडी आप हमें भेज सकते हैं, तो हम आपको पूरा का पूरा कंटेंट इस चैप्टर से रिलेटेड आपकी ईमेल आईडी पर भेज देंगे। तो चलिए फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। Thank you.